हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे एल्गी के origin and evolution of sex के बारे में। ये टॉपिक M.Sc के लिए, B.Sc के लिए और नेट वगैरह या और दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। एल्गी में बेसिकली जो प्रोपगेशन यानी कि reproducsion होता है वो तीन टाइप का मिलता है। वेजिटेटिव reproducsion जो कि फ्रेगमेंटेशन या दूसरे और मेथड्स के थ्रू होता है। नेक्स्ट एसेक्सुअल reproducsion जो बेसिकली स्पोर्स के थ्रू होता है। अगर ये स्पोर्स फ्लैजिलेटेड हैं तो उनको हम जू स्पोर्स कहेंगे, और अगर फ्लैजिलेटेड नहीं है, नॉन फ्लैजिलेटेड स्पोर्स हैं, तो वो एप्लानोस्पोर्स कहलाते हैं। लेकिन बेसिकली एसेक्सुअल reproducsion स्पोर्स के थ्रू होता है। सेक्सुअल reproducsion जो होता है वो सेक्स सेल में फ्यूज़न के थ्रू होता है। उन सेक्स सेल्स को हम गैमीट्स कहते हैं। नॉर्मली गैमीट्स स्पोर्स के कंपेरेटिवली बहुत ही ज़्यादा छोटे होते हैं। इसके अलावा अगर हम एल्गी के प्रिमिटिव क्लासेस की बात करें तो प्रिमिटिव क्लास जैसे कि साइनोबैक्टीरिया, जिसको साइनोफाइसी या मिक्सोफाइसी भी कहते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी, उसमें सेक्सुअल reproducsion नहीं मिलता है। यानी कि एल्गी के अगर प्रिमिटिव बात करें तो उसमें सेक्सुअल reproducsion एब्सेंट है। और अगर एल्गी के हायर ग्रुप्स की बात करें जैसे कि रोडोफाइसी, तो उसमें sexual reproduction advance oogamous type का मिलेगा, जिसमें कि कोई भी flagella प्रेजेंट नहीं होगा। Origin of sex की बात करते हैं तो origin of sex जो एसेक्सुअल reproducsion के थ्रू ही सेक्सुअल reproducsion का origin हुआ है, यानी कि पहले जो एसेक्सुअल reproducsion था वही आगे फ्यूचर में किसी न किसी कंडीशंस की वजह से सेक्सुअल reproducsion में कन्वर्ट हो गया है। तो अगर गैमीट और जू स्पोर्स की बात करें तो गैमीट वो सेल्स हैं जो कि साइज़ में बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं। ये एक जैसे स्ट्रक्चर में तो एक जैसे होते हैं गैमीट और जू स्पोर्स, लेकिन वो साइज़ में छोटे होते हैं, जिसमें आप यूलोथ्रिक्स का एग्जाम्पल और क्लेमाइडोमोनास क्लैडोफोरा का एग्जाम्पल आप देख सकते हैं। अगर डिवीज़न किसी प्लांट में, अगर हम किसी थैलस की बात करें या किसी एल्गी के ऑर्गेनिज्म की बात करें तो उसमें अगर अर्ली डिवीज़न होता है, यानी कि डिवीज़न एक ही बार में हो रहा है या एकदम जल्दी से डिवीज़न हो रहा है, तो जो सेल्स बनेंगी वो साइज़ में बड़ी होंगी, लार्ज सेल्स होंगी, तो वो बेसिकली जू स्पोर्स का फॉर्मेशन करती हैं। लेकिन अगर किसी में अनफेवरेबल कंडीशन है या कोई ऐसी कंडीशन है जहाँ पे reproducsion बार-बार हो रहा है या कंटिन्यूअस कई डिवीज़न हुए हैं, तो उसमें जो सेल्स बनती हैं वो गैमीट सेल्स बनती हैं, यानी कि वो साइज़ में बहुत ज़्यादा छोटी होती हैं। तो अनफेवरेबल कंडीशन में ही सेक्सुअल reproducsion मिलता है।
अगर हम सिमिलैरिटी जू स्पोर और गैमीट की बात करें तो उसके लिए सबसे अच्छा एग्जाम्पल है यूलोथ्रिक्स जोनेटा। इसमें तीन टाइप के स्पोर्स मिलते हैं जो हैं हमारे क्वाड्रीफ्लैजिलेट मैक्रोजूस्पोर्स, क्वाड्रीफ्लैजिलेट माइक्रोजूस्पोर्स और बाइफ्लैजिलेट माइक्रोजूस्पोर्स। क्वाड्रीफ्लैजिलेट यानी कि चार फ्लैजिला वाले मैक्रोजूस्पोर्स। ये मैक्रोजूस्पोर्स है, मैक्रो का मतलब होता है बड़े, तो ये साइज में बड़ा है और बाकी दोनों हैं माइक्रोजूस्पोर्स। मैक्रोजूस्पोर्स हमेशा लेस नंबर में प्रोड्यूस होते हैं क्योंकि ये साइज़ में बड़े होते हैं, इसीलिए जब किसी भी सेल से मैक्रोजूस्पोर्स का प्रोडक्शन होता है तो बहुत कम मैक्रोजूस्पोर्स बन पाते हैं। ये हेल्दी स्पोर्स होते हैं। जब मैक्रोजूस्पोर्स जर्मिनेट करेंगे तो एक हेल्दी प्लांट, हेल्दी थैलस का निर्माण करते हैं। इसके कंपैरेटिवली क्वाड्रीफ्लैजिलेट माइक्रोजूस्पोर्स, क्योंकि ये माइक्रोजूस्पोर्स साइज में छोटे हैं और ये लार्ज नंबर में प्रोड्यूस होते हैं, तो इसके कंपैरेटिवली क्वाड्रीफ्लैजिलेट यानी चार फ्लैजिला वाले जो माइक्रोजूस्पोर्स हैं ये मैक्रोजूस्पोर्स के कंपैरेटिवली एक वीकर फिलामेंट यानी कि वीकर थैलस का फॉर्मेशन करते हैं आफ्टर जर्मिनेशन। और अगर हम बात करते हैं बाइफ्लैजिलेट माइक्रोजूस्पोर्स की, जो तीसरे नंबर के हैं, ये सबसे ज़्यादा नंबर में प्रोड्यूस होते हैं और ये सबसे वीक फिलामेंट यानी कि सबसे वीक थैलस का फॉर्मेशन करते हैं आफ्टर जर्मिनेशन। तो ये यूलोथ्रिक्स में तीन टाइप के जूस्पोर्स फॉर्म्ड होते हैं। अब, अब इनमें हम बात करते हैं माइक्रोजूस्पोर्स की। तो बाइफ्लैजिलेट माइक्रोजूस्पोर्स जो होते हैं वो क्योंकि बहुत ज़्यादा छोटे होंगे तो वो सिमिलर होंगे किसके, गैमीट्स के, क्योंकि गैमीट भी जूस्पोर के कंपैरेटिवली छोटे होते हैं और ये इनकैपेबल होते हैं किसी एक हेल्दी प्लांट के फॉर्मेशन के लिए, यानी कि इनसे किसी हेल्दी प्लांट का फॉर्मेशन नहीं होगा। जो प्लांट फॉर्मेशन होगा या जो थैलस बनेगा वो वीकर होगा। अगर हम बात करें लोअर प्लांट्स की, तो लोअर प्लांट्स में सेक्सुअल reproducsion होता है, वो अनफेवरेबल कंडीशन में ही सेक्सुअल reproducsion देखने को मिलता है। तो यहाँ पर हमने बात कर ली तीन टाइप के स्पोर्स के बारे में, जिसमें सबसे छोटे हैं बाइफ्लैजिलेट माइक्रोजूस्पोर्स। ये जूस्पोर्स गैमीट के सिमिलर होते हैं स्ट्रक्चर में और इनसे जो प्लांट बनता है वो बहुत ही वीक होता है। किसी ऑर्गेनिज्म के पास एक बहुत ज़्यादा लिमिटेड मटेरियल होता है जिससे कि वो गैमीट्स का फॉर्मेशन करता है।
अगर वो गैमीट्स छोटे होंगे तो वो ज़्यादा नंबर में प्रोड्यूस हो सकते हैं और अगर गैमीट बड़े होंगे तो वो कम नंबर में प्रोड्यूस होंगे। ये एक बेसिक थ्योरी है कि अगर किसी भी सेल को आप डिवाइड करें और उसमें अगर ज़्यादा गैमीट प्रोड्यूस हो रहे हैं तो वो साइज़ में छोटे हो जाएंगे, और अगर उसी सेल से less number of gametes produce होंगे यानी कि कम गैमीट प्रोड्यूस होंगे तो वो साइज़ में बड़े होंगे। अगर गैमीट्स ज़्यादा होते हैं तो उनका चांसेस होता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा सक्सेसफुल फर्टिलाइजेशन कर सकते हैं, क्योंकि अगर कम गैमीट होंगे तो उनका मेटिंग का जो रेशियो है कि फर्टिलाइज कितने गैमीट फर्टिलाइज करेंगे तो उतना ही कम रेशियो होगा। अगर नंबर ऑफ गैमीट ज़्यादा है, अगर ज़्यादा मोर गैमीट्स प्रोड्यूस हुए हैं तो उनका फर्टिलाइजेशन का रेट मैक्सिमम होगा। अगर हम बात करें फ्यूज़न के बाद बनने वाले जाइगोट की, इस केस में वेरी स्मॉल साइज़ के जो जू स्पोर्स हैं वो गैमीट की तरह फंक्शन करने लगते हैं और वो एक जाइगोट का फॉर्मेशन करते हैं। जो बहुत ज़्यादा छोटे साइज़ के जू स्पोर्स होंगे वो एक हेल्दी प्लांट को फॉर्म नहीं कर सकते थे, लेकिन अगर दो जू स्पोर्स फ्यूज़ हो चुके हैं तो वो एक नए जाइगोट का फॉर्म कर रहे हैं और वो जाइगोट इतना कैपेबल होगा क्योंकि वो साइज़ में ग्रो कर गया है और वो इतना कैपेबल होगा कि वो एक नए हेल्दी प्लांट का फॉर्मेशन कर सके। इस कंडीशन को ज़रा हम डिटेल में समझते हैं कि तो जो जाइगोट है वो एक रेस्टिंग स्पोर की तरह फंक्शन करता है। अनफेवरेबल कंडीशन में उसमें जू स्पोर्स का फ्यूज़न हो चुका है और जाइगोट का फॉर्मेशन हो चुका है। जाइगोट रेस्टिंग स्पोर की तरह फंक्शन करेगा अनफेवरेबल कंडीशन में। जब फेवरेबल कंडीशन होगी तब उसमें मियोसिस होगी और मियोसिस के बाद मियोस्पोर्स बनेंगे और फेवरेबल कंडीशन में मियोस्पोर्स जर्मिनेट करके एक हेल्दी प्लांट का फॉर्मेशन करते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि sex cell has been develop in response to environmental condition. Environmental condition depend करती है जिसके थ्रू सेक्स सेल का डेवलपमेंट हुआ है। जो जू स्पोर्स थे उन्होंने गैमीट की तरह फंक्शन किया जो बहुत छोटे साइज़ के थे, क्योंकि उनसे हेल्दी प्लांट का फॉर्मेशन नहीं हो रहा था और वो वेस्ट हो जाते। नेचर में कोई भी एनर्जी वेस्ट नहीं की जाती। एवोल्यूशन का यही फंक्शन है कि वेस्टेज ऑफ एनर्जी को कैसे भी करके कम किया जाए। तो जो वेरी स्मॉल साइज़ के जू स्पोर्स थे वो गैमीट की तरह फंक्शन कर गए और उन्होंने जाइगोट का फॉर्मेशन कर लिया। ये जाइगोट रेस्टिंग स्पोर की तरह फंक्शन करेगा अनफेवरेबल कंडीशन में, और जैसे ही फेवरेबल कंडीशन यानी कि अनुकूल परिस्थितियां आएंगी वो मियोस्पोर्स बना लेगा मियोसिस के आफ्टर और जर्मिनेशन करके एक नया हेल्दी प्लांट फॉर्मेशन कर लेगा।
तो जो गैमीट्स हैं वो जू स्पोर्स के थ्रू फॉर्मेशन हुए हैं अनफेवरेबल एनवायरमेंटल कंडीशन से। तो ये चीज़ यहाँ पर क्लियर हो गई कि सेक्सुअलिटी जो एल्गी में डेवलप हुई वो fusion of very small zoospores के थ्रू हुई, जो कि एक्सीडेंटली फॉर्म्ड हो गए। अब हम बात करते हैं Evolutionofsex की। तो सेक्सुअल reproducsion बेसिकली आपको पता है तीन टाइप का होता है, आइसोगैमस, एनाइसोगैमस और ऊगैमस। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेक्सुअल reproducsion के origin की। तो origin जो आपको पता है फ्यूज़न ऑफ गैमीट्स के थ्रू हुआ है, यानी कि अगर गैमीट्स फ्यूज़ करेंगे तभी उसको हम सेक्सुअल reproducsion कहेंगे। सबसे प्रिमिटिव टाइप का है जिसमें कि आइडेंटिकल गैमीट्स होते हैं जो मॉर्फोलॉजी और फिजियोलॉजी दोनों में एक जैसे होंगे, ऐसे गैमीट्स को हम आइसोगैमीट्स कहेंगे और ऐसे reproducsion को हम आइसोगैमी कहते हैं। इसका एग्जाम्पल है क्लेमाइडोमोनास डिबेरियनम और क्लेडोफोरा। अगर हम दूसरे केस की बात करें तो उसमें मॉर्फोलॉजिकली गैमीट सिमिलर होंगे लेकिन फिजियोलॉजिकली वो डिफरेंट होंगे, क्योंकि ऐसे गैमीट अलग-अलग थैलस पर बनते हैं या अलग-अलग फिलामेंट्स पर बनते हैं और अलग-अलग फिलामेंट के गैमीट ही आपस में फ्यूज़ करते हैं। ये कंडीशन यूलोथ्रिक्स में देखी जाती है और ऐसी कंडीशन को हम बोलते हैं फिजियोलॉजिकल एनाइसोगैमी। वो देखने में तो एक जैसे होंगे, मॉर्फोलॉजिकली तो वो सिमिलर होंगे, लेकिन क्योंकि अलग-अलग थैलस पे बने हुए हैं, अलग-अलग फिलामेंट्स पे फॉर्मेशन हुआ है उनका, इसीलिए वो फिजियोलॉजिकली डिफरेंट होंगे। एक को हम पॉजिटिव गैमीट कहेंगे और दूसरे को हम नेगेटिव गैमीट कहेंगे और ऐसी कंडीशन को हम कहेंगे फिजियोलॉजिकल एनाइसोगैमी। कंप्लीट एनाइसोगैमी में गैमीट्स मोटाइल तो होंगे लेकिन वो दोनों ही साइज में बहुत ज़्यादा डिफ्रेंशिएट करेंगे। जो मेल गैमीट होगा वो साइज में बहुत छोटा होगा और फीमेल गैमीट जो होगा वो साइज में मेल गैमीट के कंपैरेटिवली लार्ज साइज में होगा। फीमेल गैमीट को हम मैक्रोगैमीट और मेल गैमीट को हम माइक्रोगैमीट भी कहते हैं। ये मैक्रोगैमीटेंजिया और माइक्रोगैमीटेंजिया से प्रोड्यूस होते हैं। आगे हम बात करें तो प्रिमिटिव टाइप की ऊगैमी में क्या होता है कि जो फीमेल गैमीट होगा वो कंपैरेटिवली बड़ा होगा, लार्ज होगा और इनएक्टिव होगा। इनएक्टिव होने का मतलब है कि उसमें flagella एब्सेंट होंगे, flagella नहीं बनेंगे और मेल गैमीट जो होंगे वो साइज में छोटे होंगे और उनमें flagella बनेंगे। लेकिन ये गैमीट्स जो बनते हैं वो बहुत ज़्यादा नंबर्स में बनते हैं। फीमेल गैमीट्स कम नंबर में बनेंगे, मेल गैमीट्स ज़्यादा नंबर में बनेंगे। तो ऐसी कंडीशन को हम प्रिमिटिव ऊगैमी कहते हैं। ये ऊगैमी की कंडीशन है लेकिन थोड़ा प्रिमिटिव टाइप की है। इससे ज़्यादा इवॉल्व कंडीशन या इससे थोड़ी एडवांस कंडीशन की ऊगैमी में अगर हम देखें तो मेल गैमीट जो होंगे वो एंथ्रोजॉइड्स कहलाएंगे, छोटे साइज के होंगे, स्मॉलर होंगे, फ्लैजिलेटेड होंगे और वो लार्ज नंबर में प्रोड्यूस होंगे और यूनिसेलुलर एंथ्रीडिया पर प्रेजेंट होंगे। लेकिन अगर उसके कंपैरेटिवली हम एग सेल की बात करें तो एग सेल सिंगल होगी और बड़ी होगी, जो कि आप ओइडोगोनियम के स्ट्रक्चर में देख सकते हैं। लेकिन अगर हम इससे भी ज़्यादा एडवांस टाइप के, सबसे एडवांस टाइप के ऊगैमस reproducsion को देखें तो ऊगैमस जो है वो कारा में बहुत एडवांस फॉर्म में देखा जा सकता है। इसमें सेक्स ऑर्गन अलग से ही डिफ्रेंशिएटेड होते हैं, यानी कि थैलस पर अलग से सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट होंगे। ये ऊपर का जो स्ट्रक्चर देख रहे हैं ये ऊगोनियम है, इसके अंदर एक ही एग सेल मिलेगी, यानी कि सिंगल एग सेल होगी। और ये एंथ्रीडियम है, इस एंथ्रीडियम में करीब 20 से लेकर 50,000 तक एंथ्रोजॉइड यानी कि मेल गैमीट प्रोड्यूस होंगे। ये मेल गैमीट यहाँ से रिलीज होकर यहाँ पर अंदर फर्टिलाइजेशन करेंगे और इस तरीके से ये सबसे एडवांस कंडीशन ऊगैमस की आपको कारा में देखने को मिलेगी। तो फिर से हम एक बार समझ लेते हैं कि evolution of sex isogamic condition से एनाइसोगैमी कंडीशन में हुआ और एनाइसोगैमी कंडीशन से एवोल्यूशन ऊगैमस टाइप की कंडीशन में हुआ। तो ये सेक्सुअल reproducsion का एवोल्यूशन के बारे में ये पूरा डिस्कशन था। अगर इससे रिलेटेड आपको कोई भी क्वेश्चन है तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.